Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. जैसे आपको पता होगा मैं हर मंडे weekly current affairs आपके सामने लेके आता हूं। सो, आज मेरा weekly current affairs आ गया है, that is third March से लेके 10th March तक की सारे एमसीक्यू, वीकली एमसीक्यू सारे मैं डिस्कस करूंगा current affairs ओरिएंटेड। याद रखिए कि लेक्चर में आपको बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस मिलेंगे और एग्जाम में ये कॉपी पेस्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएंगे, तो लेक्चर को एंड तक जरूर देखना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर कवर किए हुए हैं। ओके, और याद रखिए वीडियो को लाइक अभी से कर दो क्योंकि एंड में आप लाइक करोगे ही, इतना अच्छे क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर कवर किए हुए हैं। ओके, इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कौन-कौन से ऐसे एमसीक्यू हैं जो इस वीक हमारे current affairs पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ओके, सबसे पहला क्वेश्चन इजी क्वेश्चन है, डायरेक्ट आएगा। In which city India's first national dolphin research centre को इनॉग्रेट किया गया है? इंडिया का पहला है, ठीक है, और ये हमारे जो चीफ मिनिस्टर हैं नीतीश कुमार जी, उन्होंने अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया है। तो कहां पे इनॉग्रेट किया होगा? मैंने हिंट दे दी है नीतीश कुमार जी, तो करेक्ट आंसर है पटना में, याद रखिएगा। मतलब बिहार पटना में इंडिया का पहला नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर जो है वो स्टैब्लिश किया गया, उसको इनॉग्रेट किया गया है। ओके, आप मुझे बताइए बिहार के सीएम तो नीतीश कुमार है, बिहार के गवर्नर कौन है? क्योंकि बिहार बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है, तो बिहार के गवर्नर का नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड, ये भी इंपॉर्टेंट है, that is Chapchar Kut festival. याद रखिएगा चापचर, चापचर कुट फेस्टिवल ये बहुत फेमस फेस्टिवल है, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट का फेस्टिवल है। और मैंने पूछा ये किस स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है, where was the Chapchar Kut festival celebrated? Option देखिए सारे ही नॉर्थ ईस्ट के हैं। अगर आप नॉर्थ ईस्ट से देख रहे हैं तो I hope आप शायद करेक्ट आंसर बता सकते हैं, बट अगर नहीं पता है कोई बात, इसको याद कर लीजिए। करेक्ट आंसर है मिजोरम। ओके, इंपॉर्टेंट है, मिजोरम इसका करेक्ट आंसर है, आपको याद रखना है। चापचर कुट फेस्टिवल मिजोरम का इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है और ये एग्जाम में बहुत बार रिपीटेड क्वेश्चन ये आ चुका है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Question number third, What is the, uh, what is the first country globally to embedded abortion rights into its constitution? Abortion जो rights हैं वो अपने कॉन्स्टिट्यूशन में इंक्लूड किया है और पहली कंट्री बन गई है globally, first country in the world. Okay, तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है first country in the world. देखिए मैंने इंडिया ऑप्शन दिया हुआ है, बट इंडिया में ऐसा कुछ नहीं हुआ है। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी फ्रांस। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, फ्रांस और इंडिया के रिलेशंस भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि रिपब्लिक डे में आपको पता होगा फ्रांस के प्रेसिडेंट जो हैं वो भारत आए थे, इसलिए फ्रांस और इंडिया के रिलेशंस भी आजकल बहुत ज़्यादा न्यूज़ में हैं। तो correct answer option number B France. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक में आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। अभी आपको पता होगा कि अंडर वाटर मेट्रो को इनॉग्रेट किया प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने 6 मार्च को, ठीक है, 2024 में। तो क्वेश्चन उसी से रिलेटेड है कि which station is the deepest in the under water metro system. Deepest बन गया है, मेट्रो स्टेशन बन गया इंडिया का, उसका नाम क्या है? ओके, क्योंकि अंडर वाटर मेट्रो अभी मैंने आपको बताया प्राइम मिनिस्टर ने 6 मार्च को कोलकाता से इनॉग्रेट किया और बहुत इंपॉर्टेंट भी रहा इस बार का। तो कहाँ है डीपेस्ट, उसका नाम क्या है? तो उसका नाम याद रखना आपको, हावड़ा मेट्रो स्टेशन, याद रखिएगा हावड़ा मेट्रो स्टेशन। देखिए मैंने नाम बहुत कंफ्यूजिंग दिए हुए हैं, हुगली स्टेशन, ठीक है, सॉल्ट लेक सेक्टर, ऐसे करके ऑप्शंस दिए हुए हैं, बट करेक्ट आंसर है Howrah metro station is the correct answer, that is option number D. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। Who was recently sworn as a prime minister of Pakistan? अभी आपको पता होगा फाइनली पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हो गए हैं, उनका नाम क्या है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब देखिए यहाँ नवाज शरीफ लिखा हुआ है, इमरान खान तो जेल में है, आपको पता होगा। इसका करेक्ट आंसर है शहबाज शरीफ, याद रखिएगा शहबाज शरीफ जो है वो पाकिस्तान के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। किस पार्टी से, ये भी मैं आपको बताता हूँ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज जो है, ठीक है, इस पार्टी से बिलोंग करते हैं और अभी एट प्रेजेंट पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट हुए हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। किस रिवर में, on which river is the first ever Asian river rafting championship taking place, ठीक है, रिवर राफ्टिंग, ठीक है, first ever Asian river rafting. मैं बता दूं जो सुक्खू हैं, सीएम है ये हिमाचल प्रदेश के, शिमला में याद रखिएगा ये first ever Asian river rafting championship हो रही है, अलग अलग कंट्री से लोगों ने पार्टिसिपेट भी किया हुआ है और ये हो रही है सतलज रिवर में। किस रिवर में? सतलज। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है और हिमाचल प्रदेश में ये फंक्शन हो रहा है, याद रखिए शिमला मैंने बताया सुखविंदर सिंह सुक्खू जो है उन्होंने इनॉग्रेट किया, इंपॉर्टेंट है। हिमाचल प्रदेश भी अभी न्यूज़ में आ गया था, पॉलिटिक्स में आपने सुना होगा, ठीक है। यहाँ के सीएम मैंने बता दिया सुक्खू जी हैं, आपको बताना है गवर्नर कौन है, क्योंकि न्यूज़ में अभी हिमाचल प्रदेश चल रहा था। ओके, करेक्ट आंसर इसका याद रखिए सतलज रिवर है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। This is one of the important question, exam में आने के चांसेस सबसे ज्यादा है इस क्वेश्चन के। Between which two countries exercise Samudra Lakshmana, याद रखिए Samudra Lakshman strengthening maritime cooperation, तो एक्सरसाइज का नाम क्या है? समुद्र लक्ष्मण। ये एक्सरसाइज मैंने सीधा पूछा किन दो कंट्रीज के बीच में है। ये एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट अभी मार्च में कंडक्ट हुई थी, मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। इसका करेक्ट आंसर है इंडिया एंड मलेशिया, याद रखिएगा, तो सीधे याद कर लेना option number B India and Malaysia. ये एक्सरसाइज ट्वेंटी एट फेब से लेकर सेकेंड मार्च तक विशाखापट्टनम में कंडक्ट की गई है, तो इंपॉर्टेंट है। ये भी पूछ सकते हैं ये एक्सरसाइज कहाँ कंडक्ट की गई, तो answer would be Visakhapatnam, that is at Andhra Pradesh. Okay, आपसे एक होमवर्क दे रहा हूं मैं, आप देख सकते हैं मैंने एक और एक्सरसाइज लिखी हुई यहाँ पर, एक्सरसाइज हरिमऊ शक्ति। ओके, आपको मुझे बताना है ये एक्सरसाइज किन दो कंट्रीज के बीच में होती है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे किन दो कंट्रीज के बीच में एक्सरसाइज होती है। अभी मैंने इंडिया और मलेशिया की आपको समुद्र लक्ष्मण बता दी है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आप यहाँ पर देखिए एक ट्राइबल कॉस्ट्यूम आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ठीक है, रेड कलर का आपको यहाँ पर ट्राइबल कॉस्ट्यूम दिख रहा होगा। मैं बता दूं इसका नाम है रीसा, एक ट्राइबल कॉस्ट्यूम है और अभी इसको रिसेंटली जीआई टैग मिला है। तो मैंने पूछा ये किस स्टेट का है जिसको रिसेंटली जीआई टैग मिला है, रीसा नाम है, पूछ सकते हैं रीसा को रिसेंटली जीआई टैग मिला है, किस स्टेट से बिलोंग करता है। ऑप्शन यहाँ पर दिए हुए हैं, correct answer option number C Tripura, याद रखना आपको त्रिपुरा से बिलोंग करता है, याद रखना ये मेंशन भी हुआ है कि त्रिपुरा का अटायर है रीसा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नाइन्थ, ये भी न्यूज़ में, ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। यूपीएससी ऐसे क्वेश्चन बहुत फ्रेम करती है, आपको रिपोर्ट दे देगी ग्लोबल रिसोर्स आउटलुक रिपोर्ट, अभी रिसेंटली पब्लिश हुई है।
इसको रिलीज कौन करता है? डायरेक्ट क्वेश्चन ऐसा पूछ लेगी। ओके, और ऑप्शंस आपके सामने रिसोर्स आउटलुक है तो आप सोचेंगे वर्ल्ड बैंक या वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम करता होगा, बट नहीं, इसका करेक्ट आंसर यूएनईपी याद रखिएगा। यूएनईपी जो है ये यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम जो है, जिसका हेडक्वार्टर नायरोबी केन्या में है, वो इसे पब्लिश करता है। तो ये भी याद रखना है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हो। अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ है, याद रखिएगा, तो इसका करेक्ट आंसर यूएनईपी है। ओके, चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ में आते हैं। अभी रिसेंटली हंगरी में प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं, ठीक है, by the parliament president appoint किए गए हैं। तो किसको अपॉइंट किया गया है as a president of Hungary? Okay, सबसे पहले मुझे आप बताइए हंगरी की कैपिटल क्या है? वर्ल्ड में हंगरी की लोकेशन आपने यूरोप में देखी होगी, बट इसकी कैपिटल क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि अभी नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं, शायद आपको नाम नहीं पता होगा, मैं बता देता हूँ उसका करेक्ट नाम है तमस सुलियोक। क्या देखिए तमस सुलियोक जो है नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं, क्योंकि जो याद रखिएगा रेजिग्न जो previous head of the state थे उन्होंने रिजाइन कर दिया, तो इन्होंने याद रखिएगा ये नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ में आते हैं, national horticultural fair 2024। Direct question ऐसा आएगा, ये हॉर्टिकल्चर फेयर 2024 कहाँ पर ऑर्गेनाइज हुआ, ठीक है, और ये ऑप्शंस आपके सामने हैं और शायद अगर याद नहीं होगा तो आप मार्क नहीं कर सकते, इसलिए मैं यहाँ पर प्रैक्टिस करा रहा हूँ। करेक्ट आंसर है बेंगलुरु। बेंगलुरु आप सबको पता है कर्नाटका में है। ओके, तो correct answer option number B है। Next question, who won the first prize in the national youth parliament festival 2024? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं स्टार लगा रहा हूँ। First prize in national youth parliament festival 2024, और ये अवार्ड हरियाणा के एक लड़के ने जीता है जिसका नाम है यतिन भास्कर दुग्गल। याद रखिए हरियाणा से बिलोंग करता है और फर्स्ट प्राइज मिला है इसको नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल के लिए। ओके, और आप देख सकते हैं देश के जो एट प्रेजेंट लोकसभा स्पीकर हैं, ठीक है, वो आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, उन्होंने उनके साथ साथ स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो हैं दोनों मिलकर अवार्ड दे रहे हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अभी recently on which island of Lakshadweep, Lakshadweep एक आइलैंड में has the Indian Navy establish its new base. Indian Navy ने अपना नया बेस स्टैब्लिश किया है। ओके, उस बेस का नाम मैं बता देता हूँ, आईएनएस जटायु नाम रखा है, ठीक है, आईएनएस जटायु। ओके, तो वो किस लक्षद्वीप पे किस आइलैंड में ये स्टैब्लिश किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। लक्षद्वीप आपको पता है न्यूज़ में है। ओके, उसका करेक्ट आंसर है मिनिकॉय आइलैंड। याद रखिए लक्षद्वीप मैंने पढ़ाया भी हुआ है, तो मिनिकॉय आइलैंड में आईएनएस जटायु जो है, याद रखिए बेस स्टैब्लिश किया है इंडियन नेवी ने। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है with which with whose collaboration has NITI Aayog launched frontier technology lab. NITI Aayog ने किसके साथ कोलैबोरेट करके फ्रंटियर टेक्नोलॉजी लैब्स डेवलप कर रहा है, ऑफ कोर्स जिससे देश में इनोवेशंस बढ़ सके। ओके, अब ऑप्शन देखिए मेटा, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, इन्फोसिस, ये सब ऑप्शन है। याद रखिए इसका करेक्ट आंसर है मेटा। ओके, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए, दैट इज मेटा। और याद रखिए इसका ऑब्जेक्टिव है to empower the youth to innovate.
यूथ इनोवेट की ओर बढ़ सके, इसलिए अटल इनोवेशन मिशन का नीति आयोग ने कोलैबोरेट किया है मेटा के साथ to develop frontier technology labs, that is FTL। Okay, चलिए नेक्स्ट है NUCFDC। अभी रिसेंटली न्यूज़ में है, हमारे जो यूनियन होम मिनिस्टर हैं और कॉपरेटिव मिनिस्टर, उन्होंने इसको इनॉग्रेट भी किया है। What is this NUCFDS? मैं आपको बताता हूँ ये है क्या। ये एक NBFC है, ठीक है, non banking financial company establish की गई है। फुल फॉर्म इसका मैंने पूछा, इसका फुल फॉर्म है national urban cooperative finance and development corporation. याद रखिएगा, जो ऑप्शन नंबर ए है वही करेक्ट आंसर है। ये एक NBFC है। आप आई थिंक आपको बैंक और NBFC में डिफरेंस पता होगा, मैंने अपने इकोनॉमिक्स के लेक्चर में पढ़ाया हुआ है। इसका काम क्या है? इसका काम है अर्बन कोऑपरेटिव बैंकिंग सेक्टर को स्ट्रेंथन और मॉडर्नाइज करने के लिए इसको स्टैब्लिश किया गया है। और अभी रिसेंटली आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे जो अमित शाह जी हैं वही चीफ गेस्ट हैं, उन्होंने ही इसको स्टैब्लिश किया है। ओके, चलिए नेक्स्ट आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2024। सबको पता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे हम 3 मार्च को स्टैब्लिश करते हैं। मैंने यहाँ पर पूछा उसकी थीम क्या थी, इस बार वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे 2024 की थीम क्या थी। मैंने जब पढ़ाया था मैंने आपको बताया था पीपी याद कर लेना, ठीक है, ये इसकी थीम है, क्या है, that is connecting people and planet. तो याद रखिए PP, connecting people and planet इस बार की थीम थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, primary objective of def connect 2024। याद रखिए डेफ कनेक्ट 2024 का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है। अभी न्यू दिल्ली में हमारे जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उन्होंने याद रखिएगा इनॉग्रेट भी किया, इंपॉर्टेंट है डेफ कनेक्ट, मैं आपको बताऊंगा इसका काम क्या है। डेफ कनेक्ट 2024 का इसका काम यह है to encourage indigenous defence innovation. याद रखिएगा मतलब जो मेड इन इंडिया है, मेक इन इंडिया है, याद रखिएगा आत्मनिर्भर भारत है, उसको प्रमोट करने की बात करते हैं, इसलिए इंडिजीनियस डिफेंस इनोवेशन को एंकरेज करना याद रखना इस डेफ कनेक्ट का मेन ऑब्जेक्टिव है। ओके, चलिए तो यहाँ पर देख भी सकते हैं 4 मार्च को डेफ कनेक्ट न्यू दिल्ली में हमारे जो रक्षा मंत्री या डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने इनॉग्रेट किया। इंडिजीनियस डिफेंस इनोवेशन को बढ़ाने के लिए इसको स्टैब्लिश किया। अभी रिसेंटली ये इवेंट हुआ था, याद रखिए, और हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है अदिति स्कीम। ये न्यूज़ में भी आ गई, ये स्कीम भी न्यूज़ में आ गई जब ये डेफ कनेक्ट हो रहा था, याद रखिए उस टाइम पर अदिति स्कीम भी न्यूज़ में थी। मैंने सीधा पूछा ये किस एरिया से रिलेटेड है अदिति स्कीम। अदिति स्कीम नाम सुन के ऐसा लग रहा है किस से रिलेटेड होगी। ऑप्शन देखिए हेल्थ है, स्पेस है, डिफेंस है, एजुकेशनल है। इजी क्वेश्चन है, बट नाम देखिए कोई भी डिफेंस आंसर नहीं लाएगा, बट इसका आंसर डिफेंस सेक्टर ही है। याद रखिएगा अदिति स्कीम जो है मैंने बताया अभी आपको डेफ कनेक्ट 2024 जो न्यू दिल्ली में हो रहा था, वहीं पर अदिति स्कीम को लॉन्च किया गया है to promote innovations in critical and strategic defence technology, मतलब जो इंडिजीनियसली डिफेंस टेक्नोलॉजी को बढ़ाया जाए उसके लिए अदिति स्कीम लॉन्च की गई है। इस स्कीम के अंदर बता दूं जो भी स्टार्टअप्स होंगे, याद रखिएगा जो भी स्टार्टअप्स होंगे और जो स्टार्टअप्स वर्क करना चाहते हैं डिफेंस सेक्टर में, ओके, तो उनको 25 करोड़ रुपीस दिए जाएंगे एज ए असिस्टेंस कि वो रिसर्च, डेवलपमेंट, इनोवेशन में अपना चीज़ें लगा सकें, उसी के लिए ये स्कीम जो है स्टार्टअप की गई है। तो अदिति स्कीम नाम सुन के कभी नहीं लगेगा आपको कि डिफेंस सेक्टर से रिलेटेड है, पर इसका करेक्ट आंसर डिफेंस सेक्टर है। ओके, नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है उद्यान उत्सव 2024 अभी रिसेंटली इनॉग्रेट किया गया। कहाँ सेलिब्रेट हुआ? राष्ट्रपति भवन न्यू दिल्ली में सेकेंड फरवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक ये इवेंट होगा। मैंने पूछा ये उद्यान उत्सव 2024 किससे रिलेटेड है, मतलब होता क्या है इसमें, ठीक है। ये ऑप्शंस आपके सामने, म्यूजिक फेस्टिवल है, क्या फेस्टिवल है? It's a flower festival, याद रखिएगा। तो correct answer option number B है, बी है, याद रखिएगा। यहाँ पर इमेजेस आप देख सकते हैं, it's a flowering festival. Okay, चलिए, तो सेकेंड फरवरी से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक ये इवेंट चल रहा है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, Which organization will be responsible for implementing, याद रखिएगा इनॉग्रेट तो किसी और ने किया, बट इसको इंप्लीमेंट कौन कर रहा है? The new interoperable payment system, याद रखिए इंटरओपरेबल सिस्टम को पेमेंट सिस्टम है, याद रखिए इंटरओपरेबल सिस्टम पेमेंट सिस्टम है, इट्स अ पेमेंट सिस्टम। एक तरीके से जो मर्चेंट्स होते हैं, ठीक है, आप कुछ भी बाय करते हो कहीं भी जाके तो पेमेंट आप यूपीआई यूज़ करते हो, फॉर एग्जांपल आप कुछ भी बाय करते हो तो आप यूपीआई यूज़ करते हो, मर्चेंट का जो पेमेंट आती है तो जल्दी सेटल हो सके, ठीक है, उसके लिए एक नया इंटरऑपरेबल पेमेंट सिस्टम डेवलप किया है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने। ओके, और इसको इंप्लीमेंट करने का काम किसको दिया है? इनॉग्रेट तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किया है, बट इसको इंप्लीमेंट करने का काम दिया गया है एनपीसीआई को। याद रखिए national payment corporation of India को ये काम दिया गया है, ठीक है। एनपीसीआई इंपॉर्टेंट है। मैंने लिखा देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, है ना, उसने लॉन्च किया है inter interoperable payment system for of course internet banking के लिए। जो लोग मर्चेंट्स होते हैं, ठीक है, उनकी पेमेंट सेटलमेंट जल्दी हो, फास्ट हो, उसके लिए ये सेटअप किया गया, उसको इंप्लीमेंट करेगा एनपीसीआई। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। ई किसान उपज निधि इनिशिएटिव, ये क्या है? ये भी रिसेंटली लॉन्च किया गया, ठीक है। इसका मैंने आपसे पूछा इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, ई किसान उपज निधि इनिशिएटिव, ये मैं आपको बताता हूँ इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। अभी रिसेंटली न्यूज़ में चला है, इसका करेक्ट आंसर पहले बता दूं फिर मैं एक्सप्लेन करता हूँ। करेक्ट आंसर है to ease farmers warehousing logistics. अब आप कहेंगे ये क्या है? देखिए आपको ही पता होगा फार्मर जब एग्रीकल्चर करता है, ठीक है, तो उसको स्टोर नहीं कर सकता, इसलिए कम दाम पे भी वो उसको सेल आउट कर देता है, क्योंकि उसका स्टोरेज का जगह नहीं कहाँ वो इतना सारा अनाज को स्टोर करके रखे, ठीक है। तो ये जो है ई किसान उपज निधि है, ये इनिशिएटिव है warehousing development and regulatory authority का, दैट इज डब्ल्यू आर डी ए का। इस इनिशिएटिव के अंदर याद रखिएगा एक डिजिटल प्रोसेस है जहां पर फार्मर क्या करेगा, अपने प्रोडक्ट को, याद रखिए अगर उसको सही दाम नहीं मिल रहा है तो वो क्या कर सकता है, अपने प्रोडक्ट को जो रजिस्टर्ड वेयर हाउस डेवलपमेंट Warehouse, warehousing development regulatory authority registered है, वहाँ पर जाकर उस वेयर हाउस में, याद रखिएगा, अपने प्रोडक्ट को रख सकता है और वहाँ पर अगर वो सिक्स मंथ्स के लिए रखेगा तो उसको सेवन परसेंट इंटरेस्ट भी दिया जाएगा। ओके, तो इस तरह का एक तरीके से ये जो इनिशिएटिव है, पोस्ट हार्वेस्ट में फार्मर्स को सही दाम नहीं मिल रहा है तो स्टोरेज कर सकता है, याद रखिएगा पोस्ट हार्वेस्ट स्टोरेज अपॉर्चुनिटीज जो है इससे बेटर होती है। तो ये है एक तरीके से ई किसान उपज मंडी, और जो पीयूष गोयल जी हैं, याद रखिए, उन्होंने ही अभी रिसेंटली इसको इनॉग्रेट भी किया है। ओके, चलिए नेक्स्ट पे आते हैं। अभी कौन अपॉइंट हुआ है? New head of parliament security. Parliament security के नए हेड कौन अपॉइंट हुए हैं? Is an IPS officer of 1998 batch, इनका नाम है अनुराग अग्रवाल। याद रखिए करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है, अनुराग अग्रवाल आईपीएस ऑफिसर है 1998 बैच के, और ये अभी रिसेंटली पार्लियामेंट सिक्योरिटी के हेड अपॉइंट हुए हैं। ओके, नेक्स्ट है, Which city has been announced as a host of 2027 World Athletic Championship by World Athletic Council? तो World Athletic Championship 2027 कहाँ होने वाला है, कौन सी सिटी डिसाइड हुई है? ऑप्शंस आपके सामने मैं बताता हूँ। जो सिटी अभी रिसेंटली डिसाइड हुई है वो है चाइना में बीजिंग, याद रखिए। तो correct answer that is option number C. Okay, next question है, what is the name of newly discovered marine species of held head shield sea slug with a ruby red spot? अभी रिसेंटली ये जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसको खोजा है, जो कि उड़ीसा और कोलकाता के कोस्ट से मिली है, और देश की जो प्रेसिडेंट है द्रौपदी मुर्मू जी, उनके नाम पर रखा गया है। ठीक है, इसका नाम है option number A, that is Melanochlamys Draupadi, याद रखिएगा। तो द्रौपदी मुर्मू जी के नाम पर ये स्पीशी रखी गई है। ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेरा मानना है क्वेश्चन जरूर आएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं twenty fifth, who is the first women sniper of BSF? Border security force का पहली वुमेन स्नाइपर कौन बनी है? ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, ये उनकी इमेज है, याद रखिए इनका नाम है सुमन कुमारी। तो सुमन कुमारी याद रखिएगा, स्नाइपर एस से सुमन, एस से स्नाइपर, बीएसएफ की पहली वुमेन बनी है, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number twenty six, what is the name of India's first ASTDS tug inaugurated by Sarbananda Sonowal? Okay, तब कुछ लोग तो समझ ही नहीं पा रहे होंगे ये इंडिया का पहला ASTDS टग होता क्या है। ठीक है, मैं बता दूं टग क्या होता है। एक्चुअली एक तरीके से वेसल रहता है, ठीक है, जो जैसे मान लो कोई शिप पोर्ट में आती है या पोर्ट से जाती है तो उसको हेल्प करता है कि पोर्ट में कैसे जा सकते हो, बाहर कैसे आ सकते हो, पुलिंग में, धक्का देने में, इन सब चीज़ों पे ये ये हेल्प करता है। ठीक है, उसे कहते हैं टग। तो इंडिया का indigenously built first ASTDS tug जो है वो सर्बानंद सोनोवाल ने अभी इनॉग्रेट किया। उसका नाम क्या रखा गया है? उसका नाम है ओशन ग्रेस। क्या नाम है? ओशन ग्रेस। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है। देखिए मैंने यहाँ पे मेंशन भी कर रखा है। ये टग्स जो होते हैं स्पेशल बोट्स कह सकते हो, जो इनका काम होता है अदर वेसल्स को into and out of the port, port में जाना, बाहर निकालना, एक तरीके से लार्जर शिप्स को टोइंग, पुशिंग, गाइडिंग, ये इनका काम रहता है। और अभी रिसेंटली इंडिजीनियसली बिल्ड, याद रखिएगा, जिसका नाम है ओशन ग्रेस है ना, इसको बनाया है कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने। किसने? कोचिन शिपयार्ड लिमिटेड ने। और ASTDS का फुल फॉर्म भी मैं बता देता हूँ, approved standard tug design and specification. ठीक है, ये पूरा फुल फॉर्म है। फुल फॉर्म कोई आपसे नहीं पूछेगा, इसका नाम पूछ सकते हैं ओशन ग्रेस, ये न्यूज़ में है, ये है क्या?
ऐसा करके ऑप्शन जरूर ये भी आ सकता है। उल्टा क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि ocean grace is in news, ये व्हाट इज दिस, ऐसे यूपीएससी क्वेश्चन फ्रेम करती है और ये शायद आप ऑप्शन देके पहचान भी ना पाओगे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was the new species of Amazon anaconda discovered? Amazon के एनाकोंडा जो अभी रिसेंटली डिस्कवर्ड हुए हैं, जो न्यूज़ में भी चल रहे हैं, ठीक है। ऑप्शंस आपके सामने सारे आप देख रहे होंगे, साउथ अमेरिका की ही कंट्रीज के हैं, ठीक है, Ecuador, Brazil, Colombia, Peru. But इसका करेक्ट आंसर जल्दबाजी में ब्राजील मत लगा देना क्योंकि ग्रासलैंड है ये, ठीक है, ये माउंटेन्स है, ये डेजर्ट है। इसका करेक्ट आंसर है Ecuador rain forest. Correct answer option number A है, ठीक है, क्योंकि एनाकोंडा है तो रेन फॉरेस्ट में ही मिलेगा। ओके, चलिए next, where is India's first indigenous prototype fast breeder reactor located? ठीक है, इंडिया का first indigenous prototype fast breeder reactor जो है वो कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है तमिलनाडु के कलपक्कम में। याद रखिए कलपक्कम जगह जो है तमिलनाडु, आपको पता होगा इंपॉर्टेंट है न्यूक्लियर रिएक्टर्स की अगर हम बात करते हैं तो इंडिया का पहला indigenous prototype fast breeder reactor जो है वो याद रखना है कलपक्कम तमिलनाडु में स्टैब्लिश्ड है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी रिसेंटली किसी ऑर्गेनाइजेशन सेलिब्रेशन किया है one seventy fourth foundation day on 4th March. तो one seventy fourth foundation day 4th March को स्टैब्लिश किया गया। ये ऑर्गेनाइजेशन बता दूं, इसका नाम है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, जिसका हेडक्वार्टर बता दूं कोलकाता में है। ये ऑर्गेनाइजेशन 1851 में बनी थी। कब बनी थी? 1851, 4th March 1851 में। और याद रखिए जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसका हेडक्वार्टर कोलकाता है, ठीक है। और एक खास बात यह है, क्या अगर आपसे पूछें 1851 में बनी थी, क्या ये ओल्डेस्ट सर्वे इन इंडिया है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, क्योंकि नाम इसका नहीं, यानी कि सेकेंड ओल्डेस्ट सर्वे, क्योंकि इससे पहले सर्वे ऑफ इंडिया जो है वो 1767 में स्टैब्लिश हुई थी। तो आप देख सकते हैं ये सेकेंड ओल्डेस्ट है, ना कि ओल्डेस्ट है। तो ऐसे स्टेटमेंट यूपीएससी फ्रेम कर सकता है, याद रखना आपको। Okay, next question, which city silver filigree has recently been awarded as GI tag? Okay, ये बहुत न्यूज़ में है, silver filigree. Okay, silver filigree आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, इसको जीआई टैग मिला है। इसका दूसरा नाम भी मैं आपको बताता हूँ, इसका करेक्ट आंसर है कटक। उड़ीसा में कटक, उड़ीसा के स्टूडेंट्स बहुत देख रहे हैं, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है। इसका दूसरा नाम कटक रूपा तरकशी भी है, जिसको आप सिल्वर फिलिग्री भी कह रहे हैं, जिसको अभी जीआई टैग दिया गया है, तो ये भी पूछ सकते हैं आपसे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which city was India's first green hydrogen plant in stainless steel sector inaugurate किया है? जो स्टील मिनिस्टर हमारे ज्योतिरादित्य सिंधिया जी हैं, उन्होंने ही इनॉग्रेट किया है इंडिया का पहला green hydrogen plant in the stainless steel sector, ठीक है। और ये इनॉग्रेट किया गया हरियाणा के हिसार में। तो correct answer option number C, that is Hisar, Haryana. Okay, next question है, in which city Sansad Khel Mahakumbh 3.0 organise, ठीक है। मैं बताऊं इस पर रोहित शर्मा जो है वो भी यहाँ पर पहुंचे थे, ठीक है, और जो अनुराग ठाकुर जी हैं स्पोर्ट्स मिनिस्टर है वो भी थे, ठीक है। तो संसद खेल महाकुंभ 3.0, तो जो रोहित शर्मा के फैन है मैं आपको बता दूं वो यहाँ पर पहुंचे थे। हिमाचल प्रदेश में आपको पता है टेस्ट मैच चल रहा है, तो हमीरपुर, याद रखिएगा हमीरपुर में ये इवेंट हुआ है संसद खेल महाकुंभ 3.0।
ओके, चलिए, और हमीरपुर सबको पता है, that is at Himachal Pradesh, है ना। नेक्स्ट है इन विच स्टेट, और लास्ट क्वेश्चन है, in which state was India's first small scale LNG unit inaugurated. India का पहला है small scale LNG unit inaugurated, okay, और ये इनॉग्रेट किया गया विजयपुर में, ठीक है। विजयपुर बता दूं मैं श्योपुर में है, श्योपुर मध्य प्रदेश में, मतलब विजयपुर श्योपुर डिस्ट्रिक्ट में है और श्योपुर डिस्ट्रिक्ट जो है वो है मध्य प्रदेश में। तो करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी है, ओके। ये आपको याद रखना, ये क्वेश्चन भी आ सकता है एग्जाम में, ओके। तो we have done with all the weekly questions. आप देखे होंगे जितने वीकली क्वेश्चन एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है वो मैंने सारे कवर किए यहाँ पर, ठीक है। और जितने भी डायरेक्ट क्वेश्चंस थे मैंने डायरेक्ट आपको एक्सप्लेन किया, क्योंकि इस बार डायरेक्ट क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं और आपको ऑप्शंस नहीं पता हो तो नहीं बन पाता, इसलिए मैं एमसीक्यू प्रैक्टिस करा रहा हूँ। ये इनिशिएटिव कैसा लग रहा है, इसमें बहुत टाइम लगता है इस पीपीटी को बनाने में और ऐसे क्वेश्चन ढूंढने में जो एग्जाम पर्सपेक्टिव है उसमें भी टाइम लगता है। तो एटलीस्ट आप इस इनिशिएटिव को लाइक ज़रूर करें, पसंद ज़रूर करें अगर आपको पसंद आ रहा हो, ठीक है। अगर आप हमें कुछ कॉन्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो ये हमारा क्यूआर कोड है, फ़ोनपे, पेटीएम, गूगल पे नंबर भी मेंशन है। If you want to donate to us आप डोनेट कर सकते हैं। ये एक वॉलंटरी डोनेशन है, just for the help and growth of the channel. You can help. अगर आपकी मदद हो रही है हमारे लेक्चर से, आपको हेल्प मिल रही है तो आप डोनेट कर सकते हैं। नहीं कर सकते, यू आर नॉट कैपेबल, कोई बात नहीं, आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कर सकते हैं, उससे भी हमें हेल्प होगी, ओके। याद रखिएगा, आप सोच रहे होंगे कि सर अभी आपने ये current affairs के एमसीक्यू वीकली करा दिए हैं, ठीक है, बट नोट्स का क्या होगा। इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट जैसे होता है, ठीक है, इसमें बहुत सी चीज़ें पढ़नी पड़ती, बजट हो गया, इकोनॉमिक सर्वे हो गया, पूरा इकोनॉमिक्स हो गया, कहाँ से पढ़ें, तो देख सकते हैं इकोनॉमिक्स के Handwritten Notes मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। ये सारे नोट्स चाहे आप साइंस के लेना चाहते हो, हिस्ट्री के आर्ट एंड कल्चर चाहिए, साइंस में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो चाहिए, याद रखिएगा पूरा कंप्लीट पैकेज है फोर्टीन बुकलेट्स का और ये सारे Handwritten Notes हैं, ठीक है। ये फोर्टीन बुकलेट्स का पैकेज है, नोट्स हैं, ये सारी चीज़ आपको कहाँ मिलेगी, नीचे मैं नंबर दिया हुआ, आप कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको ये नोट्स डिलीवर हो जाएंगे। अगर आप डिलीवर नहीं करा सकते, आपके पास टाइम कम है, तो आप सॉफ्ट कॉपी भी ऑर्डर कर सकते हैं, याद रखिएगा। ये नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स भी ऑर्डर कर सकते हो, कंप्लीट पैकेज लोगे तो आपको एडवांटेज मिलेगा, ठीक है। अगर आप कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन है, ऐप से बाय करना चाहते हैं उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर रखा है, ओके। याद रखिएगा देवाशीष क्लासेस, ये आप इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, यहाँ से आप Application डाउनलोड करें, वहाँ पर आपको क्लासेस भी मेरी मिलेंगी, प्लस आपको नोट्स भी आप प्रोवाइड हो जाएंगे, ओके। अगर आप चाहते हैं डायरेक्टली कांटेक्ट करना तो व्हाट्सएप नंबर दिया और डायरेक्टली भी कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको डायरेक्टली हम नोट्स प्रोवाइड कर देंगे, ओके। यूपीएससी के प्रिपरेशन कर रहा हो, याद रखिए कंप्लीट प्री मेंस का कोर्स है हमारा, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कराते हैं, आंसर राइटिंग से लेके life time access with optional classes आपको प्रोवाइड करते हैं। तो यूपीएससी की प्रिपरेशन करो, ज़रूर जुड़ो, कॉन्टैक्ट करो, मेरा नंबर दिया हुआ है, मैं आपको डिटेल्स प्रोवाइड करूंगा। अदर स्टेट में भी आपको पता है हर स्टेट में एग्जाम्स, अभी यूपीपीसीएस का एग्जाम पोस्टपोन्ड हो गया है, तो अभी जिन्होंने तैयारी नहीं की तो अभी भी टाइम है, आप तैयारी कर सकते हो, नोट्स बाय कर सकते हो। यूपीपीसीएस का आपको पता है पेपर जुलाई में हो गया है, ओके, तो उस टाइम पर आप एग्जाम को दे सकते हैं। एमपीपीएससी का पेपर है, अभी साउथ में भी याद है कि तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, हर जगह एग्जाम्स चल रहे हैं, ठीक है। इवन वेस्ट बंगाल, कश्मीर, असम, ठीक है, हर जगह, यूपी, हर जगह एग्जाम्स चल रहे हैं। ओके, और इस टाइम पर आपको हमारी हेल्प की ज़रूरत है, नोट्स की ज़रूरत है, तो आप इनको बाय कर सकते हो। ठीक है, डिटेल्स आपको कॉन्टैक्ट करिए, आपको मैं डिटेल्स प्रोवाइड कर दूंगा। इसका पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप मेरे टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वीडियो कैसा लगा है, क्वेश्चंस बड़े इंटरेस्टिंग मैं लेके आता हूँ जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। और देखिए, अगर हर एक सीरीज़ को मैं ऐसे वीकली करा रहा हूँ, अगर आप वीकली सीरीज़ को पसंद करेंगे ना तो मेरा एजेंडा जो है, मैं अब आपके सामने daily current affairs भी स्टार्ट कर दूंगा। ओके, उसके लिए आपको इस इनिशिएटिव को लाइक करना पड़ेगा। अगर आप इस इनिशिएटिव को लाइक करेंगे तो हम अगले इनिशिएटिव्स भी लॉन्च करेंगे। ओके, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हम यूपीएससी के करा रहे हैं, सारी प्रैक्टिस कराएंगे, हर चीज़ ए टू जेड हम आपको करा, कवर कराएंगे। आपको बस हमारे वीडियो को लाइक करते रहना और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करिए, आप चैनल को विजिट करिए। अगर आपको Updated Lectures लगते हैं, आपके लिए हेल्पफुल हैं, तो आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिए और कमेंट बॉक्स में बताइए आपकी कोई क्वेरी हो, हम उसको भी रिजॉल्व करेंगे। सो थैंक यू एवरीवन, जय हिंद, जय भारत।